वो लड़की अपनी सहीलियों के साथ बस्टॉप पे खड़ी, कॉलज की पिक्निक पे निकलने का इंदुजार कर रही थी। वो लड़का गुरुकुल से चुपचुप कर भागता हुआ वहाँ पहुचा। उसने देखा कि वो बस की तरफ जा रही है। उसने चल दी से अपनी जेब से एक पे निकाला और कुछ लिखने के लिए एक कागस्ट होने लगा। फिस जमीन से एक पता उठाया और उसी पे लिख दिया। ये मेगा, I love you। उसने वहीं पे खेलत हुए बच्चे को पता दिया और उस लड़की की तरफ इशारा किया। वो लड़की बस के अंदर जाही रही थी कि वो बच्चा भागता हो उसके पास पहुँच गया। तभी लड़के के सामने से आर्मी की ट्रक्स का एक गार्मा शुरू हो गया। और कुछ देर तक वो लड़की को देख नहीं पाया। पस्तोर ख़रा तो धाम कर उसे देखने की कोशिश करता रहा। जब आकरी ट्रक्स गुज़ा तो उसने देखा कि सब लड़कें बस के अंदर चली गई है। उसने मुड़कर देखा तो बच्चा हाथ में वही पत्ता लिए ख़ड़ा था। उस पत्ते के दूसरे तरफ कुछ लिखा था। तुमसे सुने के लिए मैंने कब से इंतजार किया है। मेगा। पर तब तक बस चल पड़ी थी। वो पागलों की तरह बस के तरफ बागा। पर बस निकल चुकी थी। और बीच रास्ते रखे। उसने चब मुड़कर देखा तो उसके सामने करें। और ओर बस चके सामने करें। आर खथद्वेजी थी। यहिज़कर बस चेज़कर निकल पागलों की तरह बसाद़् यहिज़कर पागलों की थी। कर दो कर दो